आप जो रहा चुजी चुविस के लगता आजा समाचार साते हूँचु महिरावल सीधा जो इदिल्ली के जब भाज अपनी हाल प्रेस कॉन्फरेंस चाली रहे शेया ने धरमिंद्र प्रिदान संबोधर करी रहा शेया कि पिछले पांच साल में और हम लोगों ने दिया है हमें पूरा विश्वास है हम कि 2022 की इस महापर्व में पुनह उसी स्पस्टता के साथ उत्तर प्रदेश की जनता हमें आशिरवात करेगी उसकी सारे लक्षन दिखने को मिलता है हमें पूरा भरोसा है उत्तर प्रदेश हमारी साथ अशिरवात करेगा हमारी पार्टी के उपर इंडिया के उपर हमारी गटवन्धन फिर तीन सो से अधिक मतों से जीतेगी सीटों को हम जीतेंगे यह हमारा पूरा भरोसा है मित्रों मैं एक दो प्रमूख विश्य उल्लेक करूंगा हमने पहला चरण और दूसरा चरण की आज हम पहला चरण की 58 सीट में से 58 सीटों में से 57 सीटों की आज हम अभी आपकी सामने नाम रखेंगे दूसरे चरण की 55 सीटों में से 48 सीटों की हम नाम रखेंगे सेज हमारी जो सीट है उसकी विचार विमर्स पर्लामेंटरी बोर्ड ने किया है उसके अधिकार राष्टी अध्यक जी को दे दिया गया है कुछ सीटों की गटबंदन की हमारी जो गटबंदन उनको भी इसे लिए उसकी घोसना आज हम नहीं कर रहे हैं और फिर आगे हम आपको तिसरे चौथे पांचवे चटवे और साथवे चरण के हम जैसे जैसे ते होगा उसको बताएंगे मैं आज प्रत्यासी सुची घोसित करते हुए मैं एक दो चीजों की हाइलाइट करूँगा और बाकी उसकी बिबरन मेरे मित्र अरुन सिंग जी हमारे पार्टी के राष्टी और महामंत्री आपकी सामने उल्लेक करेंगे मित्रो भारतिय जन्ता पार्टी जब संबेदन सिल सरकार कहती है जब सर्वसपर्शी समाज कहती है सिर्फ कहती नहीं करके भी दिखाती है हमने जो कहा उसो किया कारेकरमों में और नितुर्तों में भी हम उत्तर प्रदेश में पहले से भी हमारी परंपरा रही इस बार भी हमने जबी जो आज हम आपके सामने लेके आ रहे हम सामान्य सीट में भी अनुसूची जाती की बर्गा की मितनों को भी लड़ाएंगे उसकी एक सीट आज हम आपकी सामने जवरुन शिंग भी आपको गोशना करेंगे उसकी उले खाएगी आज भी इस प्रकार की एक सीट है आगे भी इस प्रकार की सीट आएगा सर्वसमाज, सर्वसपर्सी, प्रतिनीधितों क्या जाएगा मैं सबसे पहले दो प्रमूख सीटों की बारे में जो फास्ट और शेकेंड फेज में नहीं है उसकी उस शुक्ता आप लोगों की अंदर है मैं पार्लामेंटरी बोर्ड की मानिया जगत प्रकार स्नेड़ा जी की नितुरतों में मानिया प्रधान मंत्री जी की मारग दर्शन में जो हमारी पार्लामेंटरी बोर्ड बैठी उसकी जो निर्णे हुआ है उसमें से दो प्रमूख सीटों की बारे मैं आपकी सामने सुचित कर रहा हूँ योगी आदित्यनाद जी गोरोगपूर सहर आदिने योगी जी हमारे मुक्षमंत्री की दाइतों में है वो गोरोगपूर सहर से चुनाओ में पार्टी के और से प्रत्याशी होंगे प्रयागरा जिले में सिराथू दो सो एकाबन सिराथू सीट में पार्टी के और से प्रत्याशी होंगे फिर मैं अरुन सिंग्जी को कहता हूँ वो आपकी सामने बाकी सीटों की बारे में उल्लिक करेंगे मित्रो भार्टी जिन्ता पार्टी की केंद्री चुनाओ समिती ने जिन नामों पे मोहर लगाई है उन प्रत्याशियों की नाम में पढ़ता हूँ कैराना कैराना से भार्टी जिन्ता पार्टी ने श्रीमेत्री मिर्गांगा सिंग को अपना प्रत्याशी बनाया है थानाबौन हम सब को मालूम है कि गन्ना किसानों की स्थिति भहुत ही खराब थी, हमारे चरकार के समय बहुत अच्छी गन्ना किसानों के लिए काम हुआ, वहां से गन्ना मंत्री स्री सुरेश राना को पुना भारति जंता पार्टी ने प्रत्यासी अपना बनाया है, सामली से स्री तेजंदर सिंग निर्वाल वा प्रत्यासी होंगे बुढाना से स्री उमेस मलिक प्रत्यासी होंगे और चर्थावल से स्री मती सफना कश्यप पार्टी के उमिद्वार होंगी पूरकाजी से स्री प्रमोद उटवाल पार्टी के प्रत्यासी होंगे मुझफर नगर उत्तरप्रदेश में मंत्री स्री कपिल दिवागरवाल वहां से चुनाव लडेंगे खतावली से स्री बिक्रम सैनी जी चुनाव लडेंगे मीरापूर से परसांद गुजर को पार्टी ने प्रत्यासी बनाया है सिवाल खास सियां से मनेंद्र पाल सिंग वह पार्टी के प्रत्यासी होंगी सरदना सीट पिकिंद्रा केंद्री चुनाव सम्ती ने संगी सोम को अपना प्रत्यासी बनाया है हस्तिनापूर यहां से श्री दिनेश खटिक वह भारती दिन्ता पार्टी के प्रत्यासी होंगी मेरट कैन से अमित्र अगरवाल जो वो बहुत पहले विधायक होते थे उनको पार्टी ने प्रत्यासी बनाया है कि ठोर अभी सिटिंग विधायक सत्वीर त्यागी जी को पार्टी ने प्रत्यासी बनाया है और मेरट से श्री कमल दत्त सर्मा पार्टी के प्रत्यासी होंगी मेरट साउच से सुमिंदर तोमर वो पार्टी के प्रत्यासी है चप्रवुली से स्री सहेंद्र सिंग रमाला यह पार्टी के प्रत्यासी होंगे स्री सहेंद्र सिंग रमाला रमाला वहां बड़ो से स्री कृष्पाल सिंग मलीक के पी सिंग के पी मलीक यह पार्टी के प्रत्यासी होंगे, बागपस से सिटिंग विदायक स्री योगेस धामा इनको पार्टी ने अपना प्रत्यासी बनाया है, लोनी जो गाजियाबाद में है, वहाँ से स्री नंद किसोर गुजर पुना भारती जनता पार्टी के प्रत्यासी होंगे, अभी सिटि सिटिंग डिढायाक है पार्टी ने प्रत्यासी बनाया है शाहिवाबाद असंतर नभी मंतरी अतुरलगर को पुनहल पार्टी ने अपना प्रत्यासी बनाया है मोदी नगर डाक्टर स्रीमती मंजू सिवाज इस सिटिंग मिधायक है पार्टी ने आपको यहां से मोदी नगर से प्रत्यासी बनाया है धौलाना से सिरिधरमेश तोमर पार्टी के प्रत्यासी होंगे हापूर से बिजय पाल आड़ती यह पार्टी के प्रत्यासी गड़ मुक्तेश्वर, श्री हरेंद्र चोधरी तेवतिया यह पार्टी के प्रत्यासी होंगे, नुएडा यहां से श्री पंकर सिंग भारतियंता पार्टी के प्रत्यासी होंगे, सिटिंग विधायक हैं, दादरी से तेजपाल सिंग नागर वह पार्टी के सिटिंग विधा की परत्यासी होंगे सिकंद्राबाद यहां पार्टी ने नौजवान कारकरता सिरी लच्मी राज सिंग को परत्यासी बनाया है यहां बदला हुआ है श्री बुलंद सहर से प्रदीव चौधरी को पार्टी ने प्रत्यासी बनाया है, स्याना, स्याना से देवेंद सिंग लोधी यह भारती जिनता पार्टी के कंडिडेट होंगे यह चुनाव लड़ेंगे, अनुण सहर से स्री संजय सर्मा, डिवाई से स्री सीपी सिंग चुनाव लड़ेंगे, सिकार पूर्न से अभी योगी सरकार वे मंतरी स्री अनिल सर्मा जी वहां से पार्टी के प्रत्यासी होंगे, खोर्जा से खोर्जा खोर्जा से सिरी मति मिनाक्षे सिंग वाटी के प्रत्यासी होंगे खैर सिरी अनूब प्रदान बालमी की अभी सिटिंग विधायक है वो उनको पार्टी ने प्रत्यासी बनाया है बरवली से ठाकुर जैबीर सिंग वह उनको पार्टी ने प्रत्यासी बनाया है अत्रवली अभी जो उत्तर प्रदेश में मंत्री भी है और उत्तर प्रदेश के कदावर निता और जिनका पुरा उत्तर प्रदेश सम्मान करता है ऐसे बाबु के लियान सिंग जी के नाती है मंत्री है उनको पार्टी ने यहां से पुना प्रत्यासी बनाया है संदेव सिंग चर्रा से रभिंदर पाल सिंग अभी सीटिंग विदायक है पार्टी ने उनको प्रत्यासी बनाया है कोल कोल से अनिल परासर वह अभी सीटिंग बिदायक है बहुत उर्जावान कार करता है पार्टी ने उनको प्रत्यासी बनाया है इगलास इगलास से स्री राजकुमार सहयोगी यह पार्टी के प्रत्यासी होंगे चाता से उस छेत्र में जो चोधरी साब है उनको बहुत बड़ा नाम है कई छेत्रों में उनका प्रभाव है और अभी योगी सरकार में मंत्री हैं ऐसे चोधरी लच्षपी नरायन जी उनको पार्टी ने प्रत्यासी बनाया है माट से शिरी राजेश चोधरी को पार्टी ने विश्वास बेक्त किया है गोबर्धन की सीट बदली है यहां से ठाकोर मेक साम सिंग गोबर्धन से ठाकोर मेक साम सिंग वह भारत्यांता पार्टी के प्रत्यासी होंगी मतुरा हम सब को मालूम है कि समाजवादी तो त्यप्रदेशना चुटनी नी पहली यादी भाज़ा पे जायर करें चैने सौथी महतों नी वात एसा में आवे चे योगी आधित नाथ गुरकपूर थी चुटनी लड़शे अत्यापस दिवायोद्या थी चुटनी लड़वान